नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो है Uric Acid का जो लेवल होता है वो शरीर में कितना होना चाहिए और अगर ये लेवल बढ़ जाए तो कौन-कौन सी बीमारियां होने का खतरा रहता है। और इसी के साथ हम जानेंगे कि जो Uric Acid है वो किडनियाँ फ़िल्टर करके किस वजह से इसको बाहर नहीं निकाल पाती हैं। तो आइए इन सभी के बारे में हम बात करेंगे और आपको ढेर सारी जानकारियाँ देंगे Uric Acid के बारे में, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि इसके बढ़ने से जो जोड़ हैं, जो हड्डियां हैं, उनमें बहुत ज़्यादा समस्या पैदा हो सकती है, बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप मेरा ये वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, शरीर में Uric Acid बढ़ने पर जोड़ों में दर्द और सूजन और गठिए की समस्या होने का खतरा बढ़ जाता है। Uric Acid की वजह से डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम और थायराइड होने का भी खतरा बढ़ जाता है। शरीर में 3.5 से 7.2 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर Uric Acid की मात्रा होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा Uric Acid बढ़ने लगे तो ये जोड़ों में क्रिस्टल के रूप में जमा हो जाता है और इसकी वजह से जोड़ों में दर्द की समस्या पैदा होने लगती है। जैसे पैरों के जो अंगूठे होते हैं उनके जोड़ों पर इसका दर्द जो होता है वो सबसे पहले शुरू होता है और धीरे-धीरे घुटनों में, कोहनियों में, पीठ पे, कमर पे, हर जगह जहाँ पे आपके जॉइंट्स हैं वहाँ पे दर्द महसूस हो सकता है। और इसी के साथ हम अपनी डाइट से Uric Acid को कंट्रोल भी कर सकते हैं। किस तरह से, आइए जानते हैं। खाने में प्यूरिन से भरपूर चीज़ें शामिल करने से यूरिक Uric Acid बढ़ने लगता है। Uric Acid एक टॉक्सिन है जो भोजन के पचने के बाद शरीर में बनता है और किडनी जो होती है वो इन टॉक्सिन को फिल्टर करके यूरिन के ज़रिए बाहर निकालती है। लेकिन जब ये टॉक्सिन ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाता है और बढ़ने के साथ ये जोड़ों में जमा होने लगता है तो किडनी इन्हें निकालने में असमर्थ हो जाती है। तो इसी तरह शरीर में Uric Acid का लेवल बढ़ता जाता है। तो ये था दोस्तों Uric Acid बढ़ने का कारण, क्यों बढ़ता है और किस तरह से ये बाहर नहीं निकल पाता है, तो यही वजह होती है। तो अब जानते हैं कि Uric Acid को कम करने के लिए हमें किन-किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। वो है रेड मीट, ऑर्गन मीट और सी फूड जैसी चीज़ें खाने से परहेज़ करना चाहिए। इस तरह खाने से Uric Acid तेज़ी से बढ़ता है। इसके अलावा रात में शराब पीने से बचें। Uric Acid की समस्या से परेशान लोगों को रात को बिल्कुल भी शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। शराब से शरीर में Uric Acid का लेवल बहुत तेज़ी से बढ़ता है।
तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा। इसके अलावा मैंने Uric Acid के ऊपर बहुत सी ऐसी वीडियोस बना रखी हैं जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप उन्हें प्लीज़ देखिएगा और जानकारी हासिल कीजिएगा। और अगर कोई भी सवाल पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।